वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो भाई जिसने भी Twitter और Instagram पे फॉलो नहीं किया प्लीज़ जाके फॉलो कर लो। कल बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट होने वाली है, जैसा कि मैंने कम्युनिटी टैब पे भी आप लोग को बता दिया है। और Twitter पे सबसे बड़ी अनाउंसमेंट पहले होगी और कल के क्यूएनए वीडियो के अंदर वहां पर मैं सबसे बड़ी अनाउंसमेंट करने वाला हूं इस चैनल से रिलेटेड। और चैनल पे वीडियो आने से पहले क्यूएनए की, उससे पहले मैं Twitter और Instagram पे बता दूंगा कि हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली भाई जाके Twitter और इंस्टा पे फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलते वैसे इस वीडियो की तरफ आते हैं। तो वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं John Cena, Edge and Triple H और क्या कुछ हमें प्लान्स देखने को मिलेंगे WrestleMania 39 के लिए। तो इसको लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिली है। And also Seth freaking Rollins का हमें कौन सा मैच देखने को मिल सकता है Survivor Series 2022 के अंदर, तो इसको भी लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है। और Roman Reigns के लिए और Roman Reigns के टाइटल के लिए हमें काफ़ी बड़ा थ्रेट देखने को मिल सकता है और ये थ्रेट कौन सा है तो इस थिंग के ऊपर ही बात करेंगे। एंड और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है Damage Control के BREAK UP को लेकर, और भी काफ़ी कुछ अपडेट होगी। तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं first of all FINN BALOR की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि WWE की तरफ से हमें एक पोस्ट देखने को मिलता है Twitter पे, जहां पर वो ट्वीट करके कहते हैं कि सबसे UNDERRATED सुपरस्टार WWE के अंदर कौन है। तो ऐसे में हमें यहाँ पर जो कि FINN बैलर खुद ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं और ट्वीट करके कहते हैं कि मैं यानी कि FINN बैलर खुद काफ़ी ज़्यादा UNDERRATED हैं WWE के अंदर। तो ये कुछ हमें यहाँ पर FINN बैलर खुद कहते हुए दिखाई देते हैं। वैसे इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है भाई, कमेंट में जरूर बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है जो नहा की तरफ से, एक तरीके से कह सकते हैं ब्रॉन्सन रीड की तरफ से। तो ब्रॉन्सन रीड की तरफ से भी हमें यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सोशल मीडिया पे पोस्ट देखने को मिलता है। जैसा कि आप यहाँ पर ये फोटो देख सकते हो, स्क्रीनशॉट देख सकते हो, जिसके अंदर हमें जो कि पिक देखने को मिल रहा है और ये पिक थोड़ा जो कि ब्रे वाइट के कैरेक्टर टाइप का देखने को मिल रहा है, जो कि उनके फायरफ्लाई फन हाउस में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो कि ब्रॉन्सन रीड एक तरीके से टीज करते हुए दिखाई दे रहे कि मे बी ब्रे वाइट के साथ में शायद से उनका कुछ हमें देखने को मिले या फिर सिर्फ हमें ऐसे ही टीज करते हुए दिखाई दे रहे। तो देखते हैं वैसे फ्यूचर में क्या देखने को मिलता है। लेकिन ये कुछ हमें यहाँ पर ब्रॉन्सन रीड की तरफ से ट्वीट देखने को मिल रहा है, ब्रॉन्सन रीड की तरफ से उनके सोशल मीडिया अकाउंट पर कुछ देखने को मिल रहा है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और यह है जो कि सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Seth Rollins का हमें कौन सा मैच देखने को मिलेगा Survivor Series 2022 के अंदर, तो इसको भी लेकर एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिली है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस का हमें ट्रिपल थ्रेट मैच देखने को मिल सकता है Survivor Series 2022 के अंदर, जहां पर हमें Seth Rollins हो सकता है कि कंपीट करते हुए दिखाई दे जाए और वो सुपरस्टार हमें मे भी देखने को मिल सकते हैं बॉबी लैशली, या फिर हो सकता है कि थियरी, ये तीन सुपरस्टार हमें कंपीट करते हुए दिखाई दे सकते हैं। इसको लेकर अपडेट भी देखने को मिलती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ये एक तरीके का हमें ट्रिपल थ्रेड मैच देखने को मिल सकता है सेथ रॉलिंस का। लेट्स सी वैसे हमें WWE यहाँ पर क्या कुछ प्लान करते हुए दिखाई देगी, लेकिन एक ट्रिपल थ्रेड मैच हमें देखने को मिलेगा सेथ रॉलिंस का Survivor Series 2022 के अंदर। तो ये भी काफी बड़ी अपडेट यहाँ पर देखने को मिल रही है सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस को लेकर। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है वो कॉमेंट में बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है चेल्सी ग्रीन को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि चेल्सी ग्रीन हमें WWE के अंदर कंफर्म हो चुकी है, वो आते हुए दिखाई देंगी। इसको लेकर स्टीव कैरियर की तरफ से अपडेट देखने को मिलता है, जिनका ये कंफर्म करना है कि जो चेल्सी ग्रीन है हमें उनका रिटर्न देखने को मिलेगा WWE के अंदर, और ये ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका है, वो अपने रास्ते में है यानी कि वे में है वो आने के लिए WWE के अंदर। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर स्टीव कैरियर की तरफ से रिपोर्ट देखने को मिलता है चेल्सी ग्रीन को लेकर। तो भाई देखना इंटरेस्टिंग रहा कि हमें क्या कुछ प्लान देखने को मिलेगा और कौन से ब्रांड के अंदर देखने को मिलती है चेल्सी ग्रीन। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि बेली को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहां पर हमें कुछ सोर्सेज की तरफ से ऐसी अपडेट देखने को मिल रही है कि जो Damage Control है ये हमें रॉयल रंबल तक टूटते हुए दिखाई दे सकती है, जहां पर हमें हो सकता है कि बेली को रिमूव किया जा सकता है Damage Control से। तो ऐसा कुछ हमें यहां पर सोर्सेज की तरफ से अपडेट्स देखने को मिल रही है, यानी कि बेली की जो Damage Control है वो हमें उनका ब्रेकअप देखने को मिल सकता है। इयो सिराई, इयो स्काई और उनके साथ में जो डकोटा का है वो अलग होते हुए दिखाई दे सकती है बेली से। तो ये कुछ हमें यहाँ पर अपडेट्स देखने को मिल रही है Damage Control को लेकर। और फिलहाल के टाइम पे जैसी सिचुएशन देखने को मिल रही है, जैसी स्टोरी लाइन चल रही है Damage Control के साथ में, सो फिलहाल के टाइम पे तो हमें वॉर गेम्स के अंदर मैच देखने को मिलेगा, लेकिन आते आते धीरे धीरे हमें जो कि बेली है उनको अलग किया जा सकता है Damage Control से। तो ये कुछ हमें यहाँ पर अपडेट्स देखने को मिल रही है। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है भाई कॉमेंट के अंदर जरूर बता देना। क्या सही में हमें बेली की जो Damage Control है वो बहुत ही जल्द टूटते हुए दिखाई देगी या फिर नहीं। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है WWE के एक काफी बड़े और इंटरेस्टिंग प्लान्स को लेकर, और ये प्लान्स है बहुत ही बड़े बड़े Returns को लेकर। तो हमें ऑलरेडी बहुत सारे ऐसे अपडेट देखने को मिले हैं जिन अपडेट का ये कहना है कि हमें WWE बहुत सारे बड़े बड़े सुपरस्टार्स का रिटर्न करवाने वाली है, जिसके हमें अंदर स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन का नाम लिया जा रहा है और The Rock का भी नाम लिया जा रहा है। उनके रूमर्स तो पहले से ही हैं, अब स्टोन कोल्ड के भी नाम है यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। यानी कि WWE के बड़े बड़े सुपरस्टार्स जो लेजेंड्स हमें देखने को मिलते हैं, Stone Cold, The Rock and John Cena, उनके भी रूमर देखने को मिल रहे हैं। तो मतलब जो भी बड़े बड़े सुपरस्टार्स हैं, ब्रॉक लेसनर भी ऑलरेडी देखने को मिलेंगे ही, Roman Reigns, The Rock, Stone Cold Steve Austin, John Cena, तो ये कुछ बड़े सुपरस्टार है जो कि हमें WrestleMania 39 के अंदर कंपीट करते हुए दिखाई देंगे। स्टोन कोल्ड का भी मैच देखने को मिल सकता है और The Rock का ऑलरेडी इनके भी चांसेस हैं। तो देखते हैं वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा, जो कि भाई WrestleMania 39 काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। हॉलीवुड का थीम भी है और ऐसे में ये सारे सुपरस्टार्स हमें देखने को मिलेंगे। और WWE यहाँ पर प्लान करने वाली है कुछ और भी बाहरी सुपरस्टार।
को, आउटसाइडर्स को लाने की कोशिश करेगी, जहां पर हमें कुछ रैपर्स भी देखने को मिल सकते हैं और भी सुपरस्टार देखने को मिलेंगे, सेलिब्रिटीज़ भी देखने को मिलेंगे। तो देखते वैसे WWE यहाँ पर हमें क्या कुछ प्लान करेगी, लेकिन यहाँ पर WWE के काफ़ी बड़े प्लान्स होने वाले हैं WrestleMania 39 के लिए, ये तो कंफर्म है। और ये कुछ सुपरस्टार्स हमें जो कि जरूर देखने को मिलेंगे, Stone Cold, The Rock and also John Cena and Brock Lesnar जैसे सुपरस्टार। वेल, इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है, क्या ओपिनियन है, वो कमेंट में बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है रोमन रेंस के काफ़ी बड़े थ्रेट को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि बुली रे जो कि अपने रिसेंट के बस्टेड ओपन रेडियो पॉडकास्ट के अंदर कहते हुए दिखाई देते हैं कि रोमन रेंस के लिए काफ़ी बड़ा थ्रेट जो हमें देखने को मिलेगा वो हमें ऑस्टिन थियरी देखने को मिल सकते हैं। और बुली रे का ये भी कहना है कि ऑस्टिन थियरी हमें कंपीट करते हुए दिखाई दे सकते हैं इन फ्यूचर रोमन रेंस के साथ में। और जैसा हमें यहाँ पर कैरेक्टर शिफ्ट देखने को मिल रहा है ऑस्टिन थियरी का, और ये कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा सीरियस देखने को मिल रहा है, तो ये कैरेक्टर हमें कंपीट करते हुए दिखाई दे सकता है रोमन रेंस के साथ में। और Roman Reigns versus Austin Theory in future हमें एक काफ़ी बड़ा मैच भी बनते हुए दिखाई दे सकता है, अगर WWE जो कि इस कैरेक्टर को इसी टाइप का हमें दिखाते हुए दिखाई दे सकती है। तो देखते हैं वैसे हमें कैरेक्टर्स को लेकर WWE के और भी क्या कुछ प्लान्स होते हैं और रोमन रेंस वर्सेस क्या ऑस्टिन थियरी हमें देखने को मिलेगा भी या फिर नहीं देखने को मिलेगा, इसके ऊपर भी आपके क्या थॉट्स है, क्या ओपिनियन है, वो मुझे कमेंट के अंदर जरूर बता देना। वीडियो अगर पसंद आई है तो यार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
हर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।